I guess एक वी आर एब्सोल्युटली लाइव. एक बार फटाफट से चेक कर लेते हैं क्या कि हम लाइव आए कि नहीं आए। तब तक आप भी कंफर्म कर दोगे कि हमारा audio video video audio audio video video audio एकदम बेहतरीन तरीके से प्रॉपर है। तो एक बार कंफर्म कर दोगे तो बहुत ही शानदार हो जाएगा गाइस। एक बार मैं भी चेक कर लूँ, लेट मी चेक। मेरे ख्याल से लाइव तो आज जाने चाहिए अपन। मेरे ख्याल से लाइव, यस, मेरे ख्याल से एब्सोल्युटली लाइव। सबको सब कुछ प्रॉपर सुनाई दिखाई दे रहा है क्या हीरो लोग? यस, चलो सब सही, सब सही, सब सही, बहुत बढ़िया। तो सबसे पहले welcome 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 everyone. Hello Naina, hello Ritika, hello Ankit, hello Ravi, hello Mayur, hello Priyal, hello Abhishek, good evening, hello reality check, ये क्या बढ़िया नाम है। Hello Pallavi, hello Trishna, hello Kavita, hello Nikita, Antara, Arbaaz, Rashmi, Rajeshwari, Darshan, Kavi. चलो फटाफट से अटेंडेंस लगा दो, लाइक करके वीडियो को, वीडियो को लाइक करके अटेंडेंस लगा दो फटाफट से। और उसके अलावा अगर Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फटाफट से जाकर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो एक बार शुरू करते हैं क्या। तो देखो इस सेक्शन, इस पूरे सेशन को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, है ना। कितने पार्ट में? दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। पहला पार्ट में हम क्या करते हैं, पहले पार्ट में मैं डिस्कस करूंगा मुझे जो स्ट्रैटेजी बतानी है वो, है ना। मुझे दो चीज को लेकर आपको स्ट्रैटेजी एक्सप्लेन करनी है, एक पूरे CA FINAL को लेकर, बराबर। देखो मैं आपके लिए बढ़िया बढ़िया प्रो टिप्स और पूरा प्लान एक लेकर आया हूँ, ठीक है, जो आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल रहेगा। और उसके अलावा मेरे को आपको FR की भी स्ट्रैटेजी एक्सप्लेन करनी है, ठीक है। तो ये दो चीज मैं आपको फटाफट से एक्सप्लेन कर देता हूँ मेरे एंड से, राइट। तैयार है सब लोग? लाइक कर देना भाई साहब, लाइक के बिना जाना मत, ठीक है। जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं कमेंट कर देना और लाइक भी कर देना। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया। तो मेरे ख्याल से we are good to start with the session. तो पहले जो सिर्फ स्ट्रैटेजी सुनने आए, मैं पहले दस पंद्रह मिनट स्ट्रैटेजी बात कर लेता हूं मेरे हिसाब से, उसके बाद जो भी Queries है मैं वो भी Queries भी ले लूंगा, ठीक है। क्या कहते हो? uh, सर आज गिफ्ट ही मिला है, cleared in May twenty, thank you so much for the certificate. तो जो क्लियर किया उनको मैंने एकदम बढ़िया फोटो फ्रेम सर्टिफिकेट भेजा, उनके मार्क्स, उनके फोटो, उनके नाम के साथ मजा आ गया होगा। तो वो नवनीत कह रहे, तो नवनीत यू डिजर्व इट भाई। चलो वेरी गुड, शुरू करते हैं। सबसे पहले बात, तीन महीने बाकी है। सर बता रहे हो डरा रहे हो ना ही बत, मतलब बता ही रहा हूं, डरा तो नहीं रहा हूं मैं आपको, बट तीन महीने क्या हमारे पास काफी है क्या? तीन महीने बहुत होते हैं भाई, ठीक है। लेकिन अपने को प्रॉब्लम ये होती है, अपन जब माइंड में सोचते तो ऐसा लगता है कितना कुछ बाकी है, ये भी बाकी है, ये भी बाकी है, ये भी बाकी है, तो मैं कब करूं, कैसे करूं, क्या करूं, ये अपने को समझ नहीं आता है, राइट। तो एक काम करते हैं, मैं आपको है ना बढ़िया से गाइड कर देता हूं कि ये तीन महीने को कैसे आप यूटिलाइज करोगे, कैसे you have to go with this three months, और कुछ प्रो टिप्स आपको मैं दूंगा जिससे ना जो एंजाइटी है, टेंशन है, हाउ टू हैंडल थिंग्स है, वो आपके लिए रिलेटिवली ईजियर बन जाएगा। क्या कहते हो, सही है कि नहीं? ठीक है सर, सही है। सबसे पहला, ये तीन महीने में आपको क्या करना है, तीन चीजें करनी है फिलहाल। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके कुछ ना कुछ सब्जेक्ट में कुछ पार्ट पेंडिंग हो सकते हैं, है ना, जिसका भी दोनों ग्रुप या एक ग्रुप जो भी है, अगर सब सब्जेक्ट हो चुके पढ़ के एक बार, मतलब क्लासेस वगैरह हो चुकी तो वेरी गुड। बट अगर आपको कोई भी सब्जेक्ट का क्लासेस वगैरह बाकी है तो एक पेन पेपर लेके ना लिखो कि सपोज मेरा एसएफए में दो टॉपिक करना बाकी था, ऑडिट में मेरा ये बाकी है, FR में मेरा ये बाकी है, ऐसे जो भी सब्जेक्ट में आपका क्या क्या बाकी है वो पहले लिखकर आइडेंटिफाई करो। देखो अब मेरे को ये मत पूछना कि सिंगल दूं कि बोथ दूं, अब तक वो डिसाइड आपका हो जाना चाहिए था, ठीक है। तो वो वाला अभी क्वेश्चन मत पूछना कि सिंगल की बोथ, वो अब तक डिसाइड आप भाई उसका लेवल खत्म हो चुका अभी, ठीक है। तो आप जो भी पोजीशन में हो, सिंगल दे रहे हो, बोथ दे रहे हो, जो भी दे रहे हो, आइडेंटिफाई करो क्या क्या पेंडिंग चीजें हैं और उसको अभी का अभी हो सके तो एक पेपर पे लिख लो फटाफट से, ठीक है। तो हमने पेपर पे लिख लिया, लिख लिया सर, ठीक है। तो जो भी सब्जेक्ट बाकी है, पूरा टॉपिक वगैरह बाकी है, वो पूरा लिख लो, ठीक है। सेकेंड चीज, <coughs> अब आपका सबसे पहला टारगेट यह रहेगा, हम जो पेंडिंग पार्ट है उसको कैसे कंप्लीट करेंगे और कितने दिन में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो अब पेंडिंग पार्ट कंप्लीट करने के बाद हम रिवीजन पे जाएंगे। तो पहले मैं आपको पूरा स्ट्रक्चर समझा देता हूं, फिर ये पेंडिंग पार्ट को एलोकेट टाइम कैसे करना है वो सब सिखाता हूं। तो पहले आप पेंडिंग एरियाज आइडेंटिफाई करोगे, उसके अलावा आपको है ना, आप कोई भी सिचुएशन में रहो, बेयर मिनिमम आपको दो रिवीजन हर सब्जेक्ट का टारगेट करना है apart from your first reading. मतलब क्लासेस का डेली रिवाइज करोगे वो फर्स्ट रीडिंग हो गई, उसके अलावा आपको दो रिवीजन बेयर मिनिमम, देखो उससे ज्यादा करना चाहिए, तीन करोगे तो और अच्छा, चार करोगे तो और अच्छा, लेकिन बेयर मिनिमम मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आप सिचुएशन आपकी खराब होगी तो बेयर मिनिमम दो टारगेट करना है आपको, ठीक है। अगर सिंगल ग्रुप रहेगा तो दो टारगेट करने में उल्टा लिख दिया वैसे, ऐसा मान लो अगर बोथ ग्रुप रहेगा तो दो रिवीजन टारगेट करने में आपको करीबन करीबन चाहिए मिनिमम फिफ्टी से सिक्सटी डेज। और अगर आपका सिंगल ग्रुप है तो आपको दो रिवीजन करने के लिए आपको थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव डेज चाहिए। मतलब अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हो तो आपको अगस्त एंड तक हर तरह के चीजों से फ्री होना पड़ेगा ताकि दो महीने आपको मिले अच्छे से। और अगर आप सिंगल ग्रुप दे रहे हो तो you have leverage till September mid मान सकते हो, जहां आप एक बार कंप्लीट कर लोगे तो भी आप 45 डेज में खींच सकते हो दो रिवीजन। ये मिनिमम इतने दिन चाहिए, ठीक है। इससे कम मिला तो फिर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। ये मैं एक जनरलाइज्ड व्यू पॉइंट रख रहा हूं, of course person to person, case to case basis पे डिफर करेगा, बट एक जनरल आपको आइडिया तो रहना चाहिए कितना समय लगेगा सर, ठीक है। तो ये दो चीज ध्यान रखना, पहले एरियाज आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद रिवीजन करने में इतना समय चाहिए, तो अपने को डेडलाइन मालूम पड़ गई कि ये पेंडिंग चीजें कब तक कंप्लीट होनी चाहिए। उसके अलावा सर हमको मॉक टेस्ट देना चाहिए क्या? द आंसर इज यस, एक तो मिनिमम देना चाहिए। आप चैप्टर वाइज दो मत दो, आप पांच छह मॉक टेस्ट मत लिखो चलेगा, एक मॉक टेस्ट तो देना पड़ेगा। अब कब दे सर? इट इज प्रेफरेबल कि आप उसको जब पढ़ रहे हो ना पहली बार, अगर समय का कंस्ट्रेंट है, देखो पढ़ते पढ़ते जो क्लास टेस्ट दोगे वो तो अलग हो गया, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे मेरे भी बैच में फास्ट ट्रैक के अंदर आपको मिलेंगे क्लास टेस्ट, वो अलग है, ठीक है। मैं मॉक टेस्ट की बात करूँ, फुल लेंथ मॉक टेस्ट, ये कब देना चाहिए सर? तो ये आइडियली आपको फर्स्ट रीडिंग के बाद नहीं देना चाहिए, ये आपको फर्स्ट रिवीजन के बाद देना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपकी फर्स्ट रीडिंग चल रही थी, वो सपोज अगस्त में कंप्लीट हो गई, अब आपने अगस्त में फर्स्ट रिवीजन शुरू किया, तो जैसे जैसे आप एक एक सब्जेक्ट रिवाइज करते हुए चलोगे, फर्स्ट रिवीजन मतलब एक रीडिंग के बाद जो रिवीजन करते हो उसको बोलते हैं फर्स्ट रिवीजन, तो फर्स्ट रिवीजन के बाद आपको मॉक टेस्ट देना चाहिए, इट इज प्रेफरेबल, है ना। जैसे कोई बोलेगा सर मेरा FR का तो रिवीजन सितंबर में आएगा, सितंबर में मॉक टेस्ट दो, सर कौन सा मॉक टेस्ट दे? अरे आईसीआई का दो ना भाई, बेस्ट है वो मॉक टेस्ट, ठीक है, ध्यान रखना। तो आईसीएआई का मॉक टेस्ट दे तो बेस्ट मॉक टेस्ट है वो आपके लिए। तो आपको ये तीन चीजें करनी है। सबसे पहला identify the pending area, second revision plan आपको मैंने बता दिया, तीसरा मॉक टेस्ट देना है, और मॉक टेस्ट कब देना वो भी आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तीन महीने में आपके तीन टारगेट होने चाहिए, ठीक है। आप बोलोगे सर अब हमको डेज बता दो कितने कितने दिन, मतलब कब तक ये करे कब तक ये करे, तो भाई वो तो पर्सन टू पर्सन डिफर करेगा ना। अब मुझे क्या पता आपका कितना हो चुका है, या आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, लेकिन अपने पेंडिंग चीजों को तीन पार्ट में अपने बांट दिया, ठीक है। अब मैं आपको कुछ प्रो टिप्स दूंगा, प्लीज ध्यान रखना। अब अगर आप on the face of it देखोगे तो आपको टेंशन आएगा, इतना सारा बाकी है सर कैसे कंप्लीट होगा। तो करना क्या है आपको, सबसे पहला pro tip, set small targets. अब हम पूरी जर्नी को तीन पार्ट में बांट देते हैं। पहला फर्स्ट रीडिंग वाली जर्नी, सेकंड रिवीजन वाली जर्नी, और उसके रिवीजन के दौरान मॉक टेस्ट वाली जर्नी, ठीक है। तो हम स्मॉल टारगेट सेट करेंगे। अब रिवीजन कैसे करेंगे, मॉक टेस्ट कब देंगे, छोड़ दो, हटा दो, साइड में हटा दिया इसको। अब देखो ये जो पेंडिंग एरियाज है ये कैसे कंप्लीट करो, कितने दिन में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अपना सबसे स्मॉल सबसे फर्स्ट टारगेट ये होना चाहिए कि पेंडिंग जो सिलेबस है, जैसे सपोज एग्जांपल किसी का फास्ट ट्रैक चल रहा होगा तो फास्ट ट्रैक मेरा कितने दिन में कंप्लीट होगा, तो मेरा जो भी पढ़ना है मुझे सब्जेक्ट, उसका जो पेंडिंग पार्ट है वो मेरा कब तक होएगा, ये आपको आइडेंटिफाई करके लिख के रखना है पेपर के ऊपर। तो सपोज कोई बच्चा बोलेगा सर मैं आपका FR का फास्ट ट्रैक देख रहा हूँ, मेरा थर्टी परसेंट हो चुका है, सेवेंटी परसेंट बाकी है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, तो सेवेंटी परसेंट करने में कितना समय लगेगा, देखो कितने घंटे बचे, अकॉर्डिंगली आइडेंटिफाई करोगे, चलो मैं ट्वेंटी डेज लगेगा मेरे को, तो ट्वेंटी डेज में आप FR कंप्लीट करोगे, ऐसा एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको। तो ऐसे आपको सबसे फर्स्ट टारगेट सेट करना है कि पेंडिंग एरियाज कैसे अपन कंप्लीट करेंगे। बस अभी फिलहाल इस पे फोकस करना। मैं रिविजन कब से कौन सा क्या करूंगा कैसे करूंगा, भाई वो बात की बात है, ठीक है। अपन क्या, अपन चार महीना लंबा प्लान करते हैं ना तो अपन फंस जाते हैं, फिर फिर एक प्लान मीट नहीं हुआ, फिर बाकी सारा आगे के प्लान चेंज। एक ब्रॉड प्लान अपने पास हो गया ना कि ये करना है, ये करना है, ये करना है, ब्रॉड प्लान हो गया ये। अब सबसे पहला प्लान का टारगेट डेट सेट करो। ये जब टारगेट मीट होएगा उसके बेसिस पे हम अपना रिवीजन प्लान रेडी करेंगे, सिंपल। तो पहला प्रो टिप है सेट दी स्मॉलर टारगेट्स, है ना। पहला स्मॉल टारगेट क्या है, हम अपना पेंडिंग सिलेबस कंप्लीट करेंगे। सबको समझ आती है क्या बात? फटाफट चैट बॉक्स में यस लिख के बताओ, तुमको समझ आता है मैंने क्या बोला ये चीज? तो सब लोग आज लिख के रखेंगे, ठीक है। उसके अलावा सेकंड प्रो टिप, पक्का समझ गया ना ये? परफेक्ट, ठीक है। चलो इंद्रनील कहते हैं आकाश सर से पढ़ाई करो और FR में एट्टी प्लस लेकर आओ। वो इंद्रनील ला भी चुका है, मेरा स्टूडेंट है वो, वेरी गुड इंद्रनील, कॉन्ग्रेचुलेशन। <laughs> चलो ठीक है। Second pro tip, while computing while completing your computing नहीं, मतलब पढ़ा पढ़ा के FR कंप्यूटिंग कंप्यूटिंग हो चुका है सब कुछ, ठीक है, सबने बोल दिया यस यस, बहुत बढ़िया। तो second pro tip is while completing your fast track lectures, जब आप अपने फास्ट ट्रैक लेक्चर्स कंप्लीट करोगे तो कोई भी लेक्चर्स, कोई भी बात चल रहा होगा, फास्ट ट्रैक एग्जाम जो भी चल रहा होगा आपको, प्लीज मेक श्योर आप लेक्चर्स को एक पिक्चर की तरह नहीं देख रहे हो। लेक्चर्स के साथ डेली रिवाइज करना बहुत जरूरी है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अपन क्या करते हैं, लेक्चर देखते हुए चल रहे और होशियारी मारते हैं अपन, पहले सारा लेक्चर देख लेता हूं फिर लास्ट में पांच दिन बैठ के पूरा कर लूंगा, नहीं चलेगा ये, आप सब भूल चुके रहोगे, it is a waste of time. तो प्लीज इट इज रिकमेंडेड, भले ही चार दिन एक्स्ट्रा लग जाए उस सिचुएशन में, आप आज चार दिन एक्स्ट्रा स्पेंड करोगे ना क्लास का डेली रिवाइज करने में, तो वो आगे के आपके दस दिन बचाएगा। तुम समझ रहे हो, आगे कॉन्फिडेंस रहेगा वो अलग कि क्लास का कर लिया था मैंने। तो जब भी, भी कोई फास्ट ट्रैक देख रहे हो प्लीज क्लास के साथ रिवाइज करो, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है।
अगर अभी आपको ऐसा है कि मेरे को फास्ट ट्रैक लेना है तो लेके खत्म करो। जो भी सब्जेक्ट का आपको डर है, ऑडिट होगा, FR होगा, एसएफएम होगा, लॉ होगा, ग्रुप टू में कोई सब्जेक्ट होगा, जो भी लेना है फास्ट ट्रैक लेके खत्म करो। और जो भी लोग है ना, अभी समय है, सितंबर सितंबर में, अक्टूबर में मत लेना, फिर नवंबर के लिए फास्ट ट्रैक। अगस्त में जो भी क्लासेस वगैरह करनी है वो अगस्त कर लो, करके निपटा दो अगस्त सितंबर मिड तक, उसके बाद मत करना फिर, बराबर। तो लेना है लेके खत्म करो और उसको अच्छे से अपन क्लास के आते रिवाइज कर लो। उसके अलावा अभी मेरे को काफी बच्चे पूछे थे FR का फास्ट ट्रैक को लेकर, अभी ले सकते हैं क्या? ले लो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा जो FR का रिकॉर्डेड बैच पड़ा है फास्ट ट्रैक का, it is latest for November 23। दिक्कत है तो लेना। अगर FR पहले किया हुआ है, आता है सब, रिवाइज करना है तो यूज माई रिविजन वीडियो जो फ्री यूट्यूब पे अवेलेबल है। हाँ, आता ही नहीं है, कंसेप्चुअली क्लियर नहीं हो तो ये बैच ले जा सकते हो। इसमें आपको हार्ड कॉपी वगैरह भी मिल जाएगी, इसमें रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको मिलेंगे, जो लाइव बैच के लेक्चर्स है वो आपको मिलेंगे एकदम अपडेटेड। उसके अलावा मैं लाइव गाइडेंस सेशन भी लेता रहता हूँ एवरी वीकली बेसिस पे जूम मीटिंग पे, तो कुछ गाइडेंस वगैरह अच्छे वो आपको प्रोवाइड करता हुआ चलूंगा वीकली बेसिस पे। उसके अलावा उसी बैच के अंदर टेस्ट सीरीज भी है, ठीक है। तो मैंने chapter wise full syllabus test सब डाल रखे हैं। और उसके अलावा मेरा एक सरप्राइज है जो मेरे क्लास स्टूडेंट्स है, चलो मैं अनाउंस कर ही देता हूं उनके लिए, जिन्होंने भी क्लास ले ली है या जो भी क्लास लेने वाले हैं। आईसीएआई जब फुल लेंथ मॉक टेस्ट लाएगा तो ये ना मैं एक दस दिन का विंडो रखूंगा आपके लिए कि वो full length mock test FR का आपको देना है। आप कभी भी रिवाइज करो करके रखो FR को उस दस दिन के विंडो में। सपोज एग्जांपल लेते हैं फिफ्थ सितंबर को आईसीएआई ने मॉक टेस्ट रिलीज कर दिया FR का, ठीक है। तो मैं आपको दस दिन का विंडो दूंगा, आप वो दस दिन में कभी भी FR पढ़ के वो मॉक टेस्ट लिख कर मैं आपके लिए गूगल फॉर्म शेयर करूंगा आपके स्पेसिफिक ग्रुप के ऊपर। तो उसमें आप अपना पेपर अपलोड करोगे मॉक टेस्ट का जो आपने लिखा है आईसीएआई का, वो आपको मेरे एंड से करेक्ट होकर मिलेगा free of cost with the remarks कि आप कहां इंप्रूव कर सकते हो, क्या इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। तो ये evaluated one full length mock test मैं जितने भी एनरोल स्टूडेंट्स है पास्ट में, आपने कभी भी बैच लिया हो मेरा, ठीक है, अगर आपने बीबी वर्चुअल से मेरा कोई भी बैच लिया है पहले, एग्जाम ओरिएंटेड हो, फास्ट ट्रैक हो, जो भी बैच हो, सबको ये मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। और अलग से ही अवेलेबल नहीं है। अगर किसी ने बैच नहीं लिया मैं अलग से नहीं दे सकता, क्योंकि मुझे मेरे क्लास स्टूडेंट्स को सबसे बेस्ट सर्विस देने का ट्राई करना है, क्योंकि मैं बहुत सारे एप्लीकेशन बाहर वाले एक्सेप्ट कर लूंगा तो मैं सर्विस नहीं दे पाऊंगा उस केस में, राइट। तो मुझे वो नहीं करना है, I don't want to compromise on quality. तो it is my gift for you, है ना, ठीक है। मैं अलग से वीडियो बना दूंगा इसको लेकर, बट अभी बता कर रख रहा हूँ कि एक फुल लेंथ मॉक टेस्ट जब आईसीएआई का आएगा तो आप लिखकर मुझे सेंड करोगे और आपको मेरे एंड से पूरा करेक्ट होके मिलेगा विथ रिमार्क्स, ठीक है। चलो तो और उसके ऊपर मैं गाइडेंस सेशन भी रखूंगा, वो कैसे होगा क्या होगा वो सब मैं आपको आपके रिस्पेक्टिव जो एक्सक्लूसिव ग्रुप है अपने बता दूंगा, ठीक है, चिंता मत करना। I hope this is helpful. अगर हेल्पफुल रहेगा तो बता देना कि हेल्पफुल है करके, है ना। हेल्पफुल तुम बोलोगे हेल्पफुल है तो करता हूँ, अगर तुम बोलोगे हेल्पफुल नहीं है तो फिर जाने देते। हेल्पफुल है, हाँ सर हेल्पफुल है, करो करो, ठीक है। तो ये एक चीज़ है। तो जो भी लेक्चर्स वगैरह कंप्लीट करोगे क्लास के साथ ही उसको रिवाइज कर लेना, ठीक है। उसके अलावा अभी जब तीन महीना पढ़ रहे हो ना आप, तो ना एक चीज पे ध्यान रखना। काफी बच्चे पूछते हैं सर कितने रिवीजन करें, चार पांच छह दस कितने रिवीजन करें। मैं बोलूं number of revision is a myth. What your focus should be, it should be of concising the content for last 1.5 days.
इसका मतलब क्या है? देखो आप जो भी आज पढ़ लो, कितने बार भी पढ़ लो, है ना, अगर जो चीज आपने डेढ़ दिन में रिवाइज नहीं किया आखिर के, वो आपको एग्जाम में याद नहीं आएगी। It is very simple. For example मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। सपोज FR में कंसेप्ट है चेन होल्डिंग करके, सीएफएस में कंसेप्ट है चेन होल्डिंग। आज चेन होल्डिंग का क्वेश्चन आप दस बार प्रैक्टिस कर लो, दस बार कर लो आज के दिन पे, तीन महीने उसको उठाओ मत और एग्जाम के पहले उसको रिवाइज मत करना, आपको एग्जाम में याद ही नहीं आएगा। आप भले भले ही पहले दस बार कर चुके रहो, ठीक है। क्यों याद नहीं आएगा? क्योंकि वो डेढ़ दिन में रिवाइज नहीं किया था आपने। FR में सबको डेढ़ दिन नहीं, चार पांच दिन मिलते हैं। तो आपका फोकस क्या होना चाहिए? ऑन कंसाइसिंग द कंटेंट. अपन क्या करते हैं आज बैठ के रट्टा मार रहे बैठ के, वो सब नहीं करना है अपने को। आज आपका फोकस कंसाइज करने पर होना चाहिए। कंसाइज करे कैसे? FR में आपके लिए मेहनत कर दिया मैंने, FR में क्लास में आपको मैंने एलडीआर क्वेश्चन मार्क कराए थे। काफी लोग बोलते हैं सर एलडीआर क्वेश्चन कर ले क्या? अरे it is more than sufficient, बराबर। एलडीआर में ये नहीं बोलो कि एलडीआर में से आएगा, मैं कह रहा हूं एलडीआर क्वेश्चन मतलब वो क्वेश्चन है जो समझ लो हजार में से मैंने आपको तीन सौ क्वेश्चन दो सौ क्वेश्चन बताए जो हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट कवर करते हैं। Those two hundred question are equivalent to one thousand questions, बराबर। तो ऐसे क्वेश्चन है जो सारे कंसेप्ट कवर करते हैं। तो अगर कोई नया क्वेश्चन भी एग्जाम में आया तो कंसेप्ट चलो तो आप क्लियर हो ना। तो काफी लोगों को मिथ रहता है कि एलडीआर मतलब सिलेक्टिव हो गया कि ये इंपॉर्टेंट, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए देता ही नहीं हूं कभी भी। एलडीआर मतलब वो क्वेश्चन जो आपका हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट कवर करता है। तो अगर कोई नया क्वेश्चन भी आया तो इसके बेस पर आप उसको बना लोगे, क्योंकि नया क्वेश्चन आना होगा तो वो हजार में से भी नहीं आएगा, बाहर से किधर आएगा कुछ, ध्यान रखना इस बात का। तो FR में आपके लिए वो क्लास के अंदर मेहनत मैंने कर रखी है, आपके पास वो लिस्ट होगी क्लास स्टूडेंट्स के पास, बराबर। तो वैसे ही आपको बाकी सब्जेक्ट के लिए कंटेंट कंसाइज करना है, ये ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा टेंशन लेना प्लीज अवॉइड करना है। टेंशन नहीं लोगे आप सब लोग। अब टेंशन आता क्यों है उसका रूट कॉज देखो। अपन रिजल्ट पे फोकस करते हैं, मैं पास हो गया तो, मैं फेल हो गया तो, मैं क्या, मेरा ये जिंदगी खराब हो जाएगा, मेरा जिंदगी वैसा खराब हो जाएगा, मेरे को माँ बाप ये बोल देंगे, मेरे को मेरे दोस्त लोग ये बोल देंगे, मेरे को रिश्तेदार लोग ये बोल देंगे। अपन यहाँ फोकस करते हैं। This is a by product of your process. सीखते ना अपन एक कंसेप्ट, इनपुट प्रोसेस आउटपुट, बराबर। जैसा आपका इनपुट और प्रोसेस होगा वैसा आपका आउटपुट निकलेगा। तो आप अगर इस पे फोकस करोगे और यहां काम नहीं करोगे तो रिजल्ट कभी अच्छा नहीं आएगा आपका। तो focus on the process, take one day at a time. इसलिए मैंने बोला सेट स्मॉल टारगेट्स, कि अभी आपका टारगेट क्या है, identify the pending areas, complete करेंगे उसको। अब डेली टारगेट बनाओ कि आज का मेरा टारगेट ये है, उस, उस पे फोकस करो। जब आपका फोकस प्रोसेस पर रहेगा ना, रिजल्ट के बारे में मत सोचना, result is a by product. जब ये अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली अच्छा ही आएगा आपके लिए, ठीक है। तो फोकस करना, आज का टारगेट था दो चैप्टर करूंगा, कर लिया, वेरी गुड। नेक्स्ट डे का टारगेट ये था, टारगेट कर लिया, वेरी गुड, ये था, कर लिया, वेरी गुड, सिंपल। इतना आपको टारगेट रख के चलना है। ये फोर्थ प्रो टिप थी मेरे एंड से, बराबर। उसके अलावा आखिरी प्रो टिप मेरे पास क्या है आपके लिए, work as much hard as possible. भाई खेल पूरा हार्डवर्क का है, ठीक है। सीए में स्मार्टनेस नहीं चाहिए, स्मार्टनेस चाहिए, ठीक है, वेरी गुड। काफी लोग बोलते हैं सर मैं स्मार्ट वर्क करूंगा। भाई स्मार्ट वर्क हार्ड वर्क का रिप्लेसमेंट नहीं है।
हार्ड वर्क के बाद का जो स्टेप है वो होता है स्मार्ट वर्क। मतलब smart work complements hard work. काफी लोग बोलते हैं सर मैं स्मार्ट वर्क करूंगा, मैं दिन का एक घंटा पढ़ूंगा, भाई उससे कुछ सेंस ही नहीं उस बात का। हार्ड वर्क और smart work goes hand in hand, मतलब जहां ज्यादा मेहनत कर रहे हो वहां स्मार्टली मेहनत करना, ऐसा होता है स्मार्ट वर्क का मतलब। काफी लोग उसको रिप्लेसमेंट मानते हैं कि मैं हार्ड वर्क नहीं करूंगा, मैं स्मार्ट वर्क करूंगा, ऐसा नहीं होता है। तो जितना मेहनत कर सको इन द राइट डायरेक्शन, और डायरेक्शन आपके पास है, आपने डायरेक्शन मतलब क्या, जो क्लासेस में लिया वो पढ़ना है, जैसा फैकल्टी ने बोला वो फॉलो करना है, सिंपल है, वो डायरेक्शन है आपकी, एक्स्ट्रा कुछ आपको करने का जरूरत नहीं है, ज्यादा बुद्धि लगाने का जरूरत नहीं है, सिंपल, बराबर। तो work as much hard as possible. देखो सौ में से ना दस बारह लोग पास होंगे, ठीक है, तो वो दस बारह लोग कौन होंगे, सबसे ज्यादा हार्ड वर्किंग होंगे, वो पास होंगे, ठीक है, एकदम सिंपल सा हिसाब है। तो you have to come in those ten to twelve hard working people, top ten to twelve hard working people. अब आप बोलोगे सर मेहनत नहीं हो रही है मेरे से, तो मेरे पास कोई इलाज नहीं है उसका। अगर आप कहोगे मेरे, मेरे को पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, मेरे पास कोई इलाज नहीं है भाई साहब उसका। हाँ पढ़ने को रेडी हो तो मैंने आपके लिए देखो कितना बढ़िया सा आपके लिए सब स्ट्रेटेजी वगैरह बना के रखा है, ठीक है। उसके अलावा अब बात करते हैं स्पेसिफिकली FR को लेकर, ठीक है। FR को लेकर अगर आप फर्स्ट टाइम रीडिंग वगैरह कर रहे हो, कभी नहीं कर रखा है आपने, तो अगर आपका नवंबर 23 में अटेम्प्ट है, फास्ट ट्रैक के अलावा कोई दूसरा बैच मत लेना, मेरा ये रिकमेंडेशन है आपको, अगर लेना हो तो भी, ठीक है। उसके अलावा अगर आपने क्लासेस वगैरह कर रखी है, अगर आपको फर्स्ट रिवीजन करना है तो मैं रिवीजन कैसे करूं सर, तो मैंने अपने Telegram पे एक 12 डे प्लानर शेयर ऑलरेडी किया हुआ है आपके साथ, है ना, जहां आप 10 टू 12 डेज में पूरा FR मैंने हर चैप्टर का टाइम ड्यूरेशन के साथ डाला हुआ है, बराबर। तो FR का प्लानर आपको मिल जाएगा मेरे Telegram के ऊपर, this is for first revision, जहां आप 10 से 12 दिन में पूरा FR रिवाइज कर सकते हो। जिसका एक बार ये अचीव हो जाता है तो मैं कोशिश करूंगा सितंबर या अक्टूबर के महीने में मैं आपको सेकेंड रिवीजन का प्लानर शेयर करूं, जहां किसी को FR 6 से 7 दिन में रिवाइज करना है तो वो कैसे कर सकता है, तुम समझ रहे हो। अगर आपको ये चाहिए तो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं सितंबर के महीने में ये भी शेयर कर दूंगा। मैंने हर एक चैप्टर का विद टाइम ड्यूरेशन शेयर किया है इसके ऊपर, मेरा Telegram ज्वाइन कर लेना, उसमें मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह डालता रहूंगा बीच बीच में, बीच बीच में। ब्लड प्लानर मैंने पूरा शेयर किया हुआ है उसके अंदर, बराबर। तो FR की आपकी स्ट्रेटेजी ये रहनी चाहिए कि पहली बार कर रहे हो तो फास्ट ट्रैक करो, साथ में डेली रिवाइज करो, हो चुका है पहली बार क्लासेस वगैरह कर लिए तो वापस लेने का कोई जरूरत नहीं है आपको, रिवीजन पर फोकस करो, प्लानर वगैरह यूज करो, और रिवीजन में आपको सिर्फ ये करना है, FR एक ऐसा सब्जेक्ट है where you can stay question oriented, questions पर ज्यादा फोकस करना। कंसेप्ट आप एक बार पढ़ो आगे बढ़ जाओ, बट क्वेश्चन जितने बार लिख के करोगे, जितने बार लिख के करोगे तुमको मजा आ जाएगा भाई साहब, ठीक है। और रही बात रिवीजन वीडियोस की, मेरे जो रिवीजन वीडियोस है मई 23 वाले exactly same applicable for November 23, और मैंने आपके मई 23 में मैराथन भी लिया था। तो मैं क्या करूंगा, मैराथन में कैसा बहुत सारे इंडेक्स एक साथ में, तो काफी लोगों को ढूंढने में तकलीफ होती है, तो मैं क्या करूंगा नवंबर 23 के लिए कुछ इंडेक्स के अलग अलग लेक्चर्स नहीं है रिवीजन के, जैसे इंडेक्स 1640 के अलग अलग लेक्चर्स है, बट काफी इंडेक्स के अलग अलग नहीं है, तो ढूंढने में दिक्कत होती रहेगी। तो मैं आपके लिए वो क्लिपिंग निकालकर अलग से उसका लेक्चर भी रिकॉर्ड करके दे दूंगा आपको, ठीक है। मतलब एक अलग, जैसे इंडेक्स 102 है, किसको दे, शेयर बेस्ड पेमेंट, किसी को देखना तो मैराथन में जाना पड़ता, तो मैं आपके लिए अलग से निकाल कर उसका अलग से अपलोड भी कर दूंगा, धीरे धीरे करता हुआ चलूंगा वो। बट बाकी तुमको जो भी रिवाइज करना है मेरे चैनल पर आपको सब रिवीजन वीडियोस मिलेंगे रिवाइज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको उसमें टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। उस रिवीजन के अंदर मैंने बताया भी है कि कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एलडीआर है जो सारे कंसेप्ट कवर कर लेंगे। मतलब कुछ ऐसे समझ लो ट्वेंटी में से ऐसे कौन से पांच क्वेश्चन है जो सारे कंसेप्ट कवर कर लेंगे, वो सभी मैंने बताया उस रिवीजन वीडियो में, चैनल पे यूज कर लेना उसको, ठीक है। तो ये मेरे एंड से स्ट्रैटेजी थी आपको पूरे CA FINAL के लिए और FR स्पेसिफिक के लिए, ठीक है। तो काफी हद तक मैंने आपको बोल दिया है, एक बार जितना बताया रिवाइज करा दूं क्या? देखो भाई अपन प्रोफेसर है तो लेक्चर हो या रिवीजन स्केड्यूल है ना, या फिर स्ट्रैटेजी, रिवाइज कराना तो बनता है बॉस। तो फटाफट से सुन लो, एक क्विक रिवीजन करवा रहा हूं। लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, सुनना फटाफट। सबसे पहले मैंने क्या बताया, तीन महीने बाकी है, तीन महीने में तीन चीजें अचीव करनी है। जो भी पेंडिंग टॉपिक्स है वो लिख के रखो एक पेपर पे, रिवीजन प्लान बनाएंगे पेंडिंग टॉपिक्स कंप्लीट करने के बाद। रिवीजन टारगेट कितना करेंगे, मिनिमम दो। अगर बोथ ग्रुप है तो अपने को मिनिमम सिक्सटी डेज चाहिए, सिंगल ग्रुप है तो मिनिमम थर्टी फाइव डेज या फोर्टी फाइव डेज चाहिए अपने को। तो अपन आराम से दो रिवीजन कर सकते हैं और इस दो रिवीजन के दौरान किसी एक रिवीजन में अपन मॉक टेस्ट भी जरूर देंगे, ठीक है। अब ये सब कैसे अचीव करेंगे सर, प्रो टिप्स मैंने लिख के रखे। सबसे पहला, ये तीन फेज को आप स्मॉल स्मॉल टारगेट्स में डिवाइड कर दो। पहला टारगेट, पहला टारगेट अपना ये है कि जो भी पेंडिंग एरियाज है उसको अपन पहले कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये भूल जाओ रिवीजन कैसे होगा, ये कैसे होगा, छोड़ दो ये सब। पेंडिंग एरियाज को अपन कंप्लीट करने का ट्राई करेंगे फटाफट से, ठीक है। टारगेट सेट कर लेंगे, ये मेरा पेंडिंग एरिया है और इतना दिन मेरे को लगेगा, कहानी खत्म। उसके अलावा अगर आपका कोई भी लेक्चर अभी चल रहा है तो उसको प्लीज साथ में रिवाइज भी करना क्लास के साथ, सिर्फ लेक्चर देखते हुए मत चलना। उसके अलावा आज जब पढ़ रहे हो तीन महीने की जर्नी में क्या करना है आपको, तीन महीने की जर्नी में एक चीज अचीव करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है कि कंटेंट इतना कंसाइज करेंगे कि वन पॉइंट फाइव डेज में रिवाइज हो जाए। एग्जाम्पल जैसे FR में आपको मैंने एलडीआर क्वेश्चंस दिए है तो आपको FR में कंसाइजनेस करके दिया है मैंने, वैसा आपको बाकी सब्जेक्ट में अचीव करना है। उसके अलावा टेंशन वगैरह अवॉइड करना, कैसे अवॉइड करेंगे, रिजल्ट का टेंशन मत लो, प्रोसेस पे फोकस करो, प्रोसेस अच्छा होगा रिजल्ट अच्छा आएगा। उसके अलावा जितना ज्यादा मेहनत करोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। Is this clear to everyone? Yes sir. उसके अलावा FR के लिए मैंने आपको स्पेसिफिक क्या बताया था, FR के लिए मैंने आपको बताया था कि अगर आप फर्स्ट टाइम करो तो फास्ट ट्रैक वगैरह से कर लो, जल्दी हो जाएगा, टाइम बचेगा आपका, बराबर। काफी लोग को लगता है मैं सेल्फ करूंगा जल्दी होएगा, सेल्फ में टाइम डबल लगता है भाई। तो अगर नहीं किया हुआ FR तो फास्ट ट्रैक से कर लो, ठीक है। उसके अलावा अगर रिवाइज करना है तो रिवाइज कैसे करना चाहिए, रिविजन वीडियोस मेरे आपको चैनल पे मिल जाएंगे यूट्यूब के ऊपर, और कितना टाइम कौन से टॉपिक को देना चाहिए उसके लिए एक प्लानर मैंने ऑलरेडी मैंने Telegram पे शेयर किया हुआ है, Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उसके अलावा किसी को फास्ट ट्रैक बैच लेना है तो बीबी वर्चुअल्स पे अवेलेबल है। फास्ट ट्रैक बैच के अंदर आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, जो लेटेस्ट बैच है उसका है ना, it is completely as per November twenty three. उसके अलावा उस लेक्चर के साथ मैं every weekly live guidance session भी लेता हूं, तो आपको वह सेशन भी अटेंड करने को मिलेगा। उसके अलावा टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी बैच के अंदर ही। उसके अलावा मैंने आपको एक प्रॉमिस भी किया है कि जब आईसीआई का मॉक टेस्ट आएगा तो आप वो मॉक टेस्ट एक दस दिन का विंडो दूंगा, उसमें आप लिख के सबमिट करोगे, मेरे एंड से आपको वो करेक्ट होकर मिलेगा free of cost only for the class students, ठीक है। चलो, तो ये सब मैंने आपको हेल्प कर दिया है। तो जिसको भी स्ट्रैटेजी सुननी थी, स्ट्रैटेजी यहां वीडियो खत्म हो जाता है, ठीक है। तो काफी बच्चे होंगे ना कि मुझे सिर्फ स्ट्रैटेजी जानना था सर तीन महीने का, तो the video ends here for you. अब मैं आपके पास हूं दस पंद्रह मिनट, जहां मैं आपके जो भी छोटे मोटे Queries है जितने मैं अपनी कैपेसिटी में आंसर कर पाऊंगा मैं वो आंसर करूंगा, ठीक है। But I hope this video was helpful for you. मैं जा नहीं रहा हूं कहीं भी, बस कोशिश कर रहा हूं कि अभी आपके जो भी Queries वगैरह है वो मैं सॉल्व करूंगा। बट ये I hope this video was helpful for you guys, ठीक है। चलो, तो ऐसे मैं आता रहूंगा लाइव आपके लिए। मुझे लगता है लाइव आने से एक अच्छा आपको भी अच्छा फील होता होगा। और टेंशन मत लेना, ठीक है, किसी चीज़ का टेंशन मत लो, जो है पूछो, मैं कोशिश करूंगा, ठीक है, आपका आंसर करने का Queries. ओके <coughs> चलो अभी जो भी Queries है पूछ लो, दस पंद्रह मिनट टेंशन मत लो। यस सिमरन, आप वो देख सकते हो, ठीक है। उसके अलावा thank you so much for efforts, most welcome Ronal. Sir I have taken FR exam oriented, I watched only forty class, my exams what to do more. जो क्लासेस आप कंप्लीट कर लो, डेली रिवाइज करो, काफ़ी है उतना, ठीक है। uh, उसके अलावा मैं जो रेलिवेंट Queries है वो लूँगा, ठीक है। I scored exemption in May twenty three from thirty to sixty marks, respect for you, thank you so much Anil and congratulation buddy for a success. Sir I want to score seventy plus in FR, मैंने ऑलरेडी स्ट्रेटेजी बता रखी है FR में एग्जाम्पशन स्कोर करने की, वो फॉलो कर लो बस, ठीक है। उसके अलावा got fifty in FR and clear CA this time by watching a revision lectures and marathon, thank you sir, most welcome Angad. Uh, sir audit के लिए बताओ ना, फर्स्ट रीडिंग टाइम लग रहा है, वो रिवीजन लेक्चर यूज़ करो शुभम केसवानी सर के, ठीक है। आपने क्लास ली रहेगी तो आप उन, उन्होंने आपको वो दिया रहेगा ना रिवीजन लेक्चर्स, वो यूज़ करो, बेस्ट है वो, ठीक है। उसके अलावा और क्या Queries है, एक सेकेंड देखने दो मुझे, एक सेकेंड। सर लाइव आते रहो तो हमें लोनली फील नहीं होता, ठीक है भक्ति, डन। <laughs> लेकिन CA is a lonely journey, आदत डाल लो इस चीज़ की। एस सी एम पी में थियरी भूल जाते हैं, क्या करें, जब कोई भी चीज़ भूल जाते हो तो cumulative revision is the key to remember it, ठीक है। Sir FR second revision का प्लानर एग्जैक्टली फाइव डेज का रखना, नॉट सिक्स सेवन डेज, ठीक है सागर, नोटेड। और sir if I start group one now then can I clear? Yes Simran, but बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपको, कर सकते हो, लेकिन just wanted to thank you, आपकी वजह से ही सीए बन गया, क्या बात है Aditya, very good. Is three months enough for one group? Yes it is enough अगर आप मेहनत करोगे तो। uh, सतीश एक बार टेक्निकल टीम को कांटेक्ट कर लो, आपको हेल्प कर देंगे। क्लास का रिवाइज कैसे करें, जो क्लास देखी उसको आधा घंटा देख के पूरा रिवाइज करना साथ में, सिंपल। uh, उसके अलावा सर एबीसी का सेशन कब आएगा? मई ट्वेंटी थ्री का पेपर देने के बाद भी एबीसी के पीछे पड़े हो, मत करो भाई, पूरा पढ़ लो चुपचाप। लव यू सर, आपके लाइव क्लास के बाद दुनिया रूखी सूखी लग रही है, लाइव लेक्चर्स वाली ट्यून भेज दो, अलार्म लगा लूंगा। अरे साद, ये अपना रेगुलर बैच का बच्चा है, बहुत परेशान किया इसने मेरे को, लेकिन he is very sweet, thank you Saad. आ, हमारा रेगुलर बैच खत्म हुआ ना तो इज लाइक मिस कर रहा है मेरे को, मिस कर रहा है साद तू, मेरे और साद के बीच में काफी कोजी मोमेंट बन चुका है गाइस। सर मैंने आपका अप्रैल का लाइव बैच लिया था, ड्यू टू आर्टिकलशिप टाइमिंग्स मेरे को रिकॉर्ड देखना पड़ रहा है, इंडेस फाइव पर हूँ तो तब तक मेरे को FR खत्म कर लेनी चाहिए, मेरा अटेम्प्ट नवंबर ट्वेंटी फाइव में है। अगर आप देखो ना आपके जितने लेक्चर्स बचे हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ प्रभात, अगर आपका सपोज वन फिफ्टी आवर्स का बचा है और दिन में आप तीन घंटा पढ़ते हो तो वन फिफ्टी डिवाइड बाय थ्री करो, फिफ्टी डेज में कंप्लीट हो जाना चाहिए। एक सिंपल कैलकुलेशन वैसा मार लो, ठीक है। चलो Sir I want to take detailed concepts for business combination and consolidation, how to do that? मेरा फास्ट ट्रैक चैप्टर वाइज नहीं आता, आप मेरा क्योंकि फास्ट ट्रैक का प्राइस ऑलरेडी बहुत वो लो प्राइस पे है ना, तो आप वो चाहो तो ले सकते हो फास्ट ट्रैक, और जो भी रेलिवेंट चीज़ें आप उसके अंदर देख सकते हो, ठीक है। आपको वैसा करना तो कर लो, रिवाइज करना तो रिविजन वीडियोज यूट्यूब पे है। Um, sir got exemption in FR, thank you so much, most welcome. ठीक है sir, how to retain things for a longer period of time? Multiple revision करोगे तो ऑटोमेटिकली थोड़ा लंबा रिटेंशन आपका हो जाएगा। अभी फिलहाल उसको सिर्फ पढ़ने पे फोकस करो, ठीक है। चलो साथ रिवी वो यूट्यूब पे नहीं बजाता भोपू में, कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह आ जाएगा। Any tips to revise financial instruments? Watch my revision video, तीन घंटे में पूरा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट रिवाइज करवाया मैंने। How can we reduce the times for huge topic? Shivam वही रिवीजन वीडियोस देख के करो, जल्दी हो जाएगा। Sir I haven't taken S C M P classes, मैं सोच रहा था सेल्फ करने का, तो सेल्फ को ले क्लासेस ले लूँ। सुमित सेल्फ में टाइम ज़्यादा लगेगा, तो टाइम है तो सेल्फ कर लो, टाइम का कंस्ट्रेंट है कहीं तो क्लासेस फास्ट ट्रैक लेके कर लोगे, जल्दी हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। um, सर मेरा बहुत बार डाउट है, लास्ट अटेम्प्ट में ग्रुप वन का पढ़ा था, 150 मार्क्स ही आया, पढ़ा ग्रुप वन था ना दिलीप, तो इस बार भी ग्रुप वन ही देना चाहिए आपको, ठीक है। Yes Sai Krishna, you can start. Can I start now FR classes for November 23? Yes you can start. Um, उसके अलावा एक्स्ट्रा क्वेश्चन कहाँ से करना चाहिए? जो भी आपने बैच लिया रहेगा जिस भी फैकल्टी का, वो बैच के बाद के जो भी आरटीपी के वो आरटीपी कवर कर लो, आपके ऑटोमेटिकली एक्स्ट्रा क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, सिंपल है। Sir I had done FR in first year of articleship but made the mistake of not revising. My attempt is in November 24. My FR is not up to the mark. I want to do your exam oriented batch, would you recommend? Fast track लो, अगर आपने एक, एक बार FR किया हुआ है, लेकिन किया हुआ है ना एक बार, तो फास्ट ट्रैक ले लो। ये वाला फास्ट ट्रैक आप ले सकते हो, है ना। तो जो भी इसमें न्यू सिलेबस और ओल्ड सिलेबस में FR में ज़्यादा चेंज नहीं है, फाइव परसेंट का चेंज है। तो मैं इस फास्ट ट्रैक बैच के अंदर जो भी न्यू सिलेबस के चेंजेस है वो वैसे भी अपडेट करने ही वाला हूँ, तो you can go for this batch, और चेंजेस फिर आप वो आपको मिल जाएगा लेक्चर्स, वो भी आप कवर कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादा चेंज नहीं है, दो थियरी के टॉपिक ऐड हुए हैं बस, वो कर सकते हो आप फिर वैसा, if you want to do. Okay, thank you sir, also I want to thank you for revision videos of FR. Thank you Surbhi. Sir I want to give both groups in November 23 FR के मेजर इंडेक्स कंसेप्चुअली करने हैं, so shall I go for fast track और continue with self study YouTube revision? Muskan अगर आपने पहले वो बड़े टॉपिक्स पढ़ रखे हैं, रिवाइज करना है तो रिवीजन वीडियो is the key. अगर आता ही नहीं आपको बड़े टॉपिक तो फिर फास्ट ट्रैक से करो, जल्दी हो जाएगा। सर रिवीजन वीडियो सुपर है, thank you, most welcome Kajal. क्या अभी रिवीजन वीडियो से कर, हाँ कर सकते हो ना, कोई दिक्कत नहीं है Kajal. I got hundred percent confidence in that topic, thank you Surbhi. Sir when I am practicing FR I feel confident but not score well in exam, how to improve? Writing practice, writing practice Trishna, और writing practice, extra writing practice. Sir test कैसे देना है उस पर एडवाइस कर दो। आईसीए का मॉक डाउनलोड करो, टेस्ट लिखो, बेस्ट। Um, सर और क्या क्वेरी है? सर बोथ ग्रुप के लिए गाइड करो, second revision of all subject कितने दिनों का होना चाहिए? जितना आपको फर्स्ट रिवीजन में समय लगा था ना उसका 60% टाइम। जैसे फॉर एग्जांपल आपको FR करने में फर्स्ट रिवीजन में 10 दिन लग गए तो सेकंड रिवीजन 6 दिन में होना चाहिए, सिंपल कैलकुलेशन, ठीक है Mrunal, best. Sir FR पढ़ते पढ़ते कभी लगता है पीछे का भूल जाते हैं, वो नॉर्मल है प्रभात, सब भूल जाते हैं, इट इज फाइन, है ना। आप जो पढ़ रहे हो, जिस दिन पढ़ रहे हो उसको रिवाइज करो। जब आप FR बाद में पढ़ोगे तो आपको पूरा टाइम मिलेगा। अगर आज पढ़ के इतना लंबा तक याद रहता तो फिर रिवीजन करने की जरूरत क्या पड़ती। तो जब आप FR का अगला रिवीजन का नंबर आएगा तो अपन कर लेंगे उसको भी कवर, वापस से वापस याद कर लेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ टाइम कम लगेगा कंपेरेटिवली नेक्स्ट टाइम में, इसलिए। आ, सर मेरा सेकंड अटेम्प्ट है, so subject at least seven to eight days में हो जाना चाहिए और फिर second revision. Yes Dolly, yes, preferred strategy, yes. Sir I have cleared group 2, my classes group 1 pending, can I complete clear group 2? But हाँ कर सकते हो आरजे, बट मेहनत करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। So small and full lecture देख रहा हूँ बट पूरा नहीं होगा, सो स्मॉल इंडस आपके रिवीजन वीडियोस और देख रहा हूँ। 3 अटेम्प्ट ग्रुप 2 के एक साल से पेपर नहीं दे रहा था ड्यू टू हेल्थ। कर लो, हो जाएगा आपको, या सूट करे वैसा कर सकते हो एमजे आप, ठीक है। Sir I purchase fast track का class is very good and it is enough for exam purpose, it is more than sufficient. Any additional question to be done? 2 attempt की आरटीपी करनी पड़ेगी। अगर आपने ये, ये वाला फास्ट ट्रैक लिया तो मई 23 नवंबर 23 का आपको आरटीपी कवर करनी है, वो भी आपको नहीं करनी, मैं करा दूंगा, है ना। मई 23 की आरटीपी आपको ऑलरेडी ड्राइव पे मिल जाएगी, नवंबर 23 की मैं डाल दूंगा उसके ऊपर जब आरटीपी लॉन्च हो जाएगी उसके बाद, ठीक है। Um, only cause of a fast track in May I got 52 in first attempt. I'm doing only question practice, will it be helpful? Yes, Ekta, question practice is the key. Question ज़्यादा प्रैक्टिस करो अच्छा रहेगा, ठीक है। um, हुसैन आपका क्वेरी क्या था, मुझे दिखा नहीं वो, ठीक है। um, देख लेता हूँ मैं एक बार, ठीक है। सर मई 24 में ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं जो अभी तक इंपॉर्टेंट नहीं था। हाँ कुछ भी आ सकता है भाई, आपको सब कवर करना चाहिए प्रकार, ठीक है। Please help me in Ind AS 33। Revision करना है तो रिवीजन वीडियो यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। अगर आपको आता ही नहीं है तो उस केस में तो फिर आपको एक बार अच्छे से करना पड़ेगा। अगर फास्ट ट्रैक का एक्सेस रहेगा तो एक बार मेरा फास्ट ट्रैक का लेक्चर देख लो 33 का, ठीक है। सर सिर्फ एल डी आर क्वेश्चन जो आपने क्लास में मार्क करा उतने किए तो इनफ है क्या फॉर चैप्टर जिसका लेक्चर? हाँ कर सकते हो अनुजा, चलेगा। देखो मैं वापस बता दूं, एलडीआर का मतलब ये नहीं होता कि एग्जाम में आएगा। एलडीआर का मतलब वो क्वेश्चन जो आपके 100% कंसेप्ट कवर करते हैं, तो वो कर लोगे तो आपके कंसेप्ट सारे कवर हो जाएंगे, प्रैक्टिस भी आपकी अच्छी हो जाएगी, तो कोई नया क्वेश्चन भी आया तो भी आप टैकल कर पाओगे, ठीक है। आ, एस एफ एम और FR की क्लास अगस्त एंड तक हो जाएगी। Group two no classes pending, only revision, but audit law जिंदगी में नहीं पढ़ा, तो पढ़ लेना। अब मैं क्या बोलूँ आपको, आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा भाई, क्योंकि आपका अगर सितंबर अगस्त एंड तक आप FR एस एफ एम करोगे, फिर सितंबर में आपको ऑडिट लॉ भी करना है और पूरा रिवाइज भी करना है, तो you will have to work hard, तो इंक्रीज स्टडी टाइम, ठीक है। Sir FR fast track के बीस लेक्चर बचे और बाकी इंडेक्स का रिवीजन हो चुका है, एक बार और मैं फर्स्ट ग्रुप दूंगी नवंबर ट्वेंटी का सफिशिएंट टाइम है ना, मोर देन सफिशिएंट टाइम है Anjali, but keep working hard consistently, ठीक है। um, और क्या क्वेरी है? आरटीपी करा देना सर जी। अरे मैं हूं ना टेंशन को लेता हूँ, नवंबर ट्वेंटी थ्री के आरटीपी आपके एग्जाम के पहले करवा दूंगा। देखो नवंबर ट्वेंटी थ्री के एग्जाम के पहले करवा दूंगा, <laughs> ठीक है, टेंशन मत लो तुम लोग। और है ना एक और बात, चलो मैं अभी Queries तो लेता रहूंगा, लेकिन एक बात और सुन लो, ज़्यादा टेंशन मत लेना, ठीक है, जिंदगी में। तुम अगर टेंशन लोगे ना, टेंशन लेने से काम खराब होता है। कभी भी किसी का भी काम है ना, टेंशन लेने से कभी अच्छा नहीं हुआ है, ठीक है। सो टेंशन, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देता एक चीज़, ऐसा मान लो कि सपोज अब मैं डॉक्टर हूँ और मेरे को ऑपरेशन करना है, ठीक है, तुम्हारा ऑपरेशन करना है और तुम लेटे हो, ऐसा तुम्हारा बॉडी ऐसा लेटा पड़ा है उधर, और मेरा हाथ कांप रहे तुम्हारा ऑपरेशन करने के पहले, ऐसे ऐसे कांप कांप के तुम्हारा ऑपरेशन कर रहा हूँ। तुम सोचो मैं तुम्हारा क्या ऑपरेशन करूंगा, फिर तुम बोलोगे ओ डॉक्टर तुम कांप क्यों रहे हो, ऑपरेशन कैसे करोगे, अभी पहले कांप रहे हो। तो सेम पढ़ाई में होता है, अगर आप पढ़ाई करने के पहले इतना कांप रहे हो, इतना टेंशन ले रहे हो, तो पढ़ाई कभी भी अच्छी नहीं होगी। लेकिन वही दूसरे एंड पे अगर डॉक्टर है जो एकदम कॉन्फिडेंट है, बोलेंगे अरे रोज चीर पार करते आज भी कर लेंगे, है ना, तो तुम बोलोगे कॉन्फिडेंट लग रहा है, चल जान तो बच जाएगी। सेम पढ़ाई का होता था, if you are confident enough पढ़ाई अच्छी होगी, ठीक है। तो ट्राई टू स्टे कॉन्फिडेंट, है ना, कैसा भी पोजीशन हो भाई, मैं बताऊं किसी के पास भी टाइम इनफ नहीं है। जिसके पास तीन साल है वो भी बोलता टाइम कम है, जिसके पास दो महीने वो भी बोलता टाइम कम है। तो टाइम सबके पास एक बराबर ही है, जितना गिवन टाइम है उसमें बेस्ट क्या कर सकते हो वो करने का ट्राई करना, ठीक है। ये नहीं कि और मिलता तो ये कर लेता, और मिलता तो वो कर लेता, वो सब पे मत फोकस करो, जो अपना बेस्ट कर सकते हो वो करने का ट्राई करो, सुपर हो जाएगा तुम्हारा काम, ठीक है। uh, मैं एक दो क्वेरी और ले लेता हूँ, then I guess we can wrap up the session, ठीक है। चलो आ, सर रिवाइज करने के लिए एक एक क्वेश्चन करना है क्या? uh, नैना देखो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसको लिख के करना चाहिए, बाकी एक ऊपर से रिफर कर लोगे तो भी चल जाएगा। यस यस पूजा मुझे याद है, हाँ ड्राइव पे डाला ना मैंने, वहां से कर लेना कॉमन पूल क्वेश्चंस। मैं थोड़ा आउट ऑफ कंटेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, एज मैटर करता है क्या? शॉर्ट टर्म में यस, लॉन्ग टर्म में नहीं। शॉर्ट टर्म में भी एक दो कंपनी पूछती है एज वगैरह क्या, बट लॉन्ग टर्म में नहीं करता है मैटर यार। अब मैं पढ़ा रहा हूँ, तुम मेरे को पूछते हो क्या कि सर आपकी एज एक सर्टन लेवल पे तो ही आपसे पढ़ेंगे, अगर मैं फोर्टी ईयर्स करूँ तो भी तुम मेरे से पढ़ोगे, अगर मैं ट्वेंटी एट करूँ तो भी तुम मेरे से पढ़ोगे, है ना। तो वो थोड़े एक एक आध जगह मैटर करेगा, स्मॉल चीजों में मैटर करेगा, बट लॉन्ग टर्म में नहीं मैटर करता यार। और आप सोचो ट्वेंटी एट के हो आप, चलो ट्वेंटी नाइन में आप सीए बनते हो, तो twenty nine with CA is still better than twenty nine का एज विदाउट सीए। तो सीए बनना इज ऑलवेज बेटर ना देन विदाउट सीए। तो कोई भी एज में बनो आप, अब उससे कंपेयर मत करो कि वो तो इक्कीस में बना, मेरा जर्नी लेट हुआ। अरे भाई भगवान ने सबका जर्नी अलग तरीके से तय किया हुआ है, तो तुम अपनी जर्नी तय करने पर फोकस करो, ठीक है। तो सीए कभी भी बनो, it is more worthful than not being a CA, ठीक है। अपने आप से कंपेयर करना बस। um, Sir completed classes in 2022, can watch your revision video 7 days and do one more revision 4 days, चलेगा? यस गौरव, कर सकते हो वैसा। चलो आ, सर अभी तक रिवीजन करता था FR की क्लास के बाद, नॉट राइटिंग क्वेश्चंस करना, राइट लिख के करो भाई क्वेश्चंस, तो अभी अभी चालू करो, अभी जब अगला रिवीजन करोगे तो लिख के करो, ठीक है। प्रेफर्ड आईसीआई का आंसर है हुसैन, ठीक है, जो फाइनल आंसर है आईसीआई का ही लिखना चाहिए हमेशा आपको। चलो ठीक है, और कोई चीज़ रिमेनिंग इंडेस के रिवीजन, मेरे वैसे सारे रिवीजन जो मई 23 में वो सेम एप्लीकेबल है, बट कुछ कुछ क्लिप्स में अलग से निकाल कर डाल दूंगा आपके नवंबर 23 के लिए भी, ठीक है, कुछ कुछ चैप्टर्स के रिवीजन वीडियोस, तो आप वो भी रिफर कर लेना, ठीक है, काम बन जाएगा आपका। Hi sir, how are you sir, pass तो आप करा दोगे सर, लगे रहो सब लोग। क्या बात है जेवियर, जेवियर ने आपके लिए मोटिवेशन के वर्ड्स दिया हुआ है, वेरी गुड। हाँ हुसैन, यस यस, चलो थैंक यू सो मच, आपको देख के अच्छा लगा लाइव में, शानदार Pooja, yes Pooja is also regular batch की स्टूडेंट, वेरी गुड। चलो सफिशिएंट है कृष्णा, सफिशिएंट है, यस ठीक है। तो मेरे ख्याल से I hope this session was helpful for you, मैंने आपको थोड़ा गाइड भी कर दिया और इस सेशन में मैंने आपके कुछ Queries भी ले लिए, ठीक है। तो वीडियो पसंद आ लाइक जरूर करना, उसके अलावा चैनल सब्सक्राइब कर लेना और बहुत सारी मेहनत करना, बहुत सारी, ठीक है, इतनी सारी मेहनत करना, इतनी भी नहीं, इतनी सारी मेहनत करना, इतनी सारी, ताकि आप नवंबर 23 में पास होके ही निकलो और जनवरी में फिर हम पार्टी करेंगे, ठीक है। तो शुक्रिया everyone, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all. और आपके लिए ऐसे हेल्पफुल वीडियोस मैं लाने का कोशिश करता रहूंगा, ठीक है, शुक्रिया, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye everyone. फटाफट से बाय बोलो, चलो फटाफट से बाय बोलो, यस यस, चलो bye bye, thank you for providing revision video sir, most welcome. चलो bye bye, bye Mayur, Neha, Pallavi, Muskan, Sabha, bye Abhishek, bye bye, take care everyone, thank you so much.